Hello बच्चों, very good evening, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो हमेशा की तरह आज भी हम साइंस का पेपर स्टार्ट करने जा रहे हैं और यहाँ हमारा एडुकार्ट सीरीज चल रही है, पेपर नंबर 9 हम यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे प्यारे से channel Lokesh sir unlimited study zone पर। देर न लगाते हुए class 10 का सैंपल पेपर स्टार्ट कर रहे हैं। हमारे साथ हमारी पूरी टीम है और चलिए मिल करके करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। तो क्वेश्चन नंबर 32 देखते हैं सबसे पहले क्या कह रहा है। पूरा क्वेश्चन नंबर 32 को देखते हैं। Why does a ray passing through the centre of curvature of a concave mirror retraces its path. भाई साहब कह रहा है कि अगर कोई रे किसी सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाती कॉनकेव मिरर में, कॉनकेव मिरर में अगर कोई रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाती है तो बताइए ये अपने पाथ को रिट्रेस क्यों करती है। बहुत ही सिंपल सा सवाल है कि भाई साहब आपके पास कोई कॉनकेव मिरर है और कोई रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से अगर जाती है, ध्यान से देखिए तो ये इस पॉइंट पर कितना एंगल बनाती है, 90 डिग्री। और आपको पता है कि जब इंसिडेंस एंगल आर के इक्वल होता है तो जब इंसिडेंस एंगल 90 तो बोलो रिफ्लेक्टेड कितना होगा, 90, तो उल्टा उसी से चल के वापस आएगी कि नहीं आएगी? ओके, तो 90 से आई और 90 से गई, आई इक्वल टू आर के वजह से, इसलिए उसी पाथ को ये रिट्रेस करती है। तो यहाँ पर आपको आंसर देना था कि एंगल लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन की वजह से ऐसा होता है और आई इक्वल टू आर हुआ करता है। हम्म, चलो भाई पार अपन पढ़ लेते हैं पहला इसका आंसर। भाई 32 का पहला पार्ट है, देखिए क्या कह रहा है। 32 का पहला पार्ट कह रहा है कि, हाँ जी, 32 का पहला पार्ट कह रहा है कि अ रे ऑफ लाइट, एक सेकंड भी, अरे भाई साहब ये तो बहुत ही ज्यादा हो जाएगा, हाँ अब ठीक है, हाँ, a ray of light passing through the center of curvature of a concave mirror retraces its path. When a ray of light passes through the center of curvature of a concave mirror, strike the mirror at how much angle? So the incident angle coincide with the normal. Incident angle normal के साथ क्या होती है? कोइंसाइड हो जाती है, ओवरलैप कर जाती है। और दुनिया यहाँ रूल है कि अगर इंसिडेंट एंगल को अगर आप, आपके पास जो रे है अगर आप नॉर्मल के ऊपर ही भेज दोगे तो जैसे चल के आई थी उसी पाथ को फॉलो करते हुए बैक हो जाएगी। बोले यस और नो? चलो तो पहला तो जवाब बहुत इजी था, आई होप सबसे बन जाओ। Therefore angle of incidence equal to 0 degree. हाँ, therefore angle of incidence equal to 0 degree. थोड़ी सी यहाँ पर मिस्टेक हो गई भाई साहब अपन ने, फीलिंग तो बिल्कुल सही काम कर रही है मगर एंगल में गलती लिख दिया। यहाँ पर देखो नॉर्मल के ऊपर लाइट आई थी, क्या आई थी? तो भाई साहब एंगल तो नॉर्मल से लिया जाता है ना, यस और नो? तो सरफेस के साथ एंगल नहीं लिया जाता है, एंगल नॉर्मल के साथ लिया जाता है। तो नॉर्मल के साथ एंगल कितनी डिग्री है? 0। तो आर भी कितना बनेगा? 0। तो यहाँ जो अपन ने 90 90 भावनाओं में बह करके लिख दिया है, यहाँ आई भी 0 होगा और आर भी भाई एंगल यार आपको एंगल सरफेस के साथ नहीं लेना है, एंगल किसके साथ लेना है? नॉर्मल के साथ। किसके साथ लेना है? नॉर्मल के साथ। तो नॉर्मल तो ये होता है ना, तो अगर ये नॉर्मल ऐसे होता तो ये एंगल थीटा होता। अब कम होते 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 क्या हुआ, लाइन जो रे है उसी के ऊपर आ चुकी है नॉर्मल के, तो आई बराबर 0, तो आर बराबर भी कितना, Zero. Done, clear हो गया। हम्म हम्म चलिए, we know that the according the laws of reflection angle of incidence equal to the angle of reflection, therefore angle of reflection will be 0 degree. बिल्कुल सही बात है। Thus the ray of light retraces its path, अपने पाथ को रिट्रेस करेगी। चलो दूसरे क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाए। चलो भाई देखो दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये लो आ गया दूसरा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बी। आपके पास पॉइंट नंबर बी है, कह रहा है draw the given diagram in your answer book, okay, and complete it for the path. तो बच्चों draw the given diagram in answer book and complete it for the path ray of light after passing through the lens. लो भाई साहब कितना इजी क्वेश्चन है। कह रहा है कि इस लाइट का डायग्राम जो है अगर ये पास होगी भाई साहब एक्सेस के क्या आ रही पैरेलल, और एक्सेस के पैरेलल आने वाली लाइट जो होती है आफ्टर द रिफ्लेक्शन किससे होके जाएगी, फोकस से होके जाएगी। तो बड़ा प्यारा सा डायग्राम बना लो भाई साहब, ये बना हुआ है, ये देखो थ्योरी लिख दो, क्या है theory, A ray of light from the object parallel to the principal after, after the refraction from a convex lens passes through the principal focus on the other side of the lens as shown in the given figure. ये है आने वाली लाइट, ये है जाने वाली लाइट, ये वाला पॉइंट है फोकस, और ये क्या कहलाता है टू एफ मतलब centre of curvature, two F मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर।
कर्वेचर।
ठीक है, तो क्लियर हो गया जी।
जी।
चलिए तो ये हो गया अपने भाई साहब, चलो क्लियर हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन डायग्राम बना लेंगे आप लोग, नहीं बना पाएंगे बताइए।
बना लेंगे।
Okay, what do you understand by biological magnification? यार ये डेफिनेशन मेरे को भी याद होगी पढ़ाते पढ़ाते। Biological magnification, what trophic level organism would have highest concentration of chemicals, give reason for your answer. आ जाओ भाई पढ़ते हैं। हम्म, देखो भाई, the increase in the concentration of the harmful chemical substance like pesticide in our body of living organism at each trophic level of food chain is called biological magnification. मतलब बेटा हम जो भी खाते हैं उसमें क्या होता है, हार्मफुल केमिकल सबस्टांस मिलता जाता है। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, बायो मैग्निफिकेशन। क्या बोलते हैं, बायो मैग्निफिकेशन।
बायोमैग्नेटिक।
चलो देख लो भाई साहब, टॉप लेवल पे जो होगा सबसे ज्यादा खतरा उसको होगा, वुड बी द हाईएस्ट। देखो कैसे, देखो कैसे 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 कैसे, ये भी समझो कि जैसे मान लो, मान लो, मान लो यहां पर ग्रास लगी हुई है बच्चों, क्या लगी हुई है, ग्रास, है ना, यहां पर ग्रास लगी हुई है, ग्रास को गाय ने खाया, बोलो हाँ, और हमने गा-, गाय का दूध लिया, बोलो हाँ या ना, फिर हमारे अंदर वो दूध गया, बोलो यस और नो, तो वो केमिकल ग्रास से गाय में आया और गाय से किसके अंदर आया, दूध में आया, बोलो हाँ या ना।
दूध में।
और जब हम मर जाएंगे तो हमको चील कौवे खा गए, बोलो हाँ या ना।
ये चील कौवे खा, खा गए, अगर मान लो कोई भी खा गया या हमारी चीज़ों को कोई खा गया तो इसके बाद वो सारे जगह पे, सारे ट्रॉपिक लेवल पे फैल रहा है कि नहीं फैल रहा है? ऐसे इसको बोलते हैं बायो मैग्निफिकेशन। क्या बोलते हैं? वैसे तो तुम लोग को पता है कि मेरी बायोलॉजी बिल्कुल डब्बा है, मगर फिर भी मैंने कोशिश करी है एकदम, है ना, कि आपको समझ में आ जाए। एक बार डेफिनेशन पढ़ देता हूँ मैं यहाँ पे। The increase in the concentration of the harmful chemical substance. तो बायो मैग्निफिकेशन बस ये याद रखना, हार्मफुल केमिकल सबस्टांस मतलब वही यूरिया, फॉस्फेट वगैरह जो डालते हो ना खेतों में, यस और नो, हाँ उसी को बोलते हैं। और लाइक पेस्टिसाइड, क्या होते हैं पेस्टिसाइड? है कीटनाशक। क्या होते हैं कीट? भाई कीड़ों को मारना था मगर हमारे खाने में आ जाते हैं तो हमको नुकसान करने लगते हैं। The body of the living organism at each trophic level of a food chain is called the biological magnification. The topmost level organism of the trophic level would have highest concentration of the chemicals. The organism at each higher trophic level will have more concentration of the chemical as the toxic substance move up in the food chain and become more concentrated in each trophic level. हाँ जी भाई सब सुनते जाओ, जितना आप फूड चेन में ऊपर जाओगे इसकी जो टॉक्सिक लेवल की अमाउंट है और ज़्यादा बढ़ती जाएगी, और ज़्यादा बढ़ती जाएगी। Yes, hmm, these chemicals are absorbed from the soil by the plants and from the river, river body and from the water bodies by the aquatic plant and animal. As these are not biodegradable, they get accumulated progressively at each trophic level. क्योंकि ये ख़त्म नहीं होते हैं इसलिए हर प्रोग्रेसिव लेवल, हर ट्रॉपिक लेवल पे ये इकट्ठा होते जाते हैं। चलो बायोलॉजी की कहानी खत्म, आ जाइए भाई साहब question number D, long section D, बिल्कुल सही बात है। 34, state what happens when. ओ भाई साहब एक ही क्वेश्चन में चार चार क्वेश्चन है ना, एक ही क्वेश्चन में पाँच क्वेश्चन है। कैसे क्वेश्चन है? पाँच क्वेश्चन है, मतलब भाई साहब एक एक मार्क्स के पाँच, एक एक मार्क्स के क्वेश्चन है। एंड आई थिंक तीन क्वेश्चन होंगे तब ये मिला के कितने बन गए? पंद्रह। कितने बन गए? लो तो चलो कर लो भाई, कर, क्वेश्चन करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, देखो भाई साहब क्या कह रहा है, स्टेट what happens when. लो कह रहा पहला, जब जिप्सम को हीट किया जाता है 373 केल्विन पे तो क्या बनता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस। क्या बनता है? Plaster of Paris. तो देखो भाई जब आप 373 डिग्री पर जिप्सम को गर्म करते हो, जिप्सम को गर्म करते हो तो क्या हो जाएगा आपके पास बनेगा becomes calcium sulphate. Okay, molecules become calcium sulphate. Hmm, it losses water and becomes calcium sulphate hemihydrate. Calcium sulphate hemihydrate, बेटा इसी का नाम होता है पीओपी। क्या नाम होता है इसी का? बोलो क्लियर है? ये देखो तो C A S O four dot two S two O और कितना टेम्परेचर है 373, गर्म कर दिया, डेढ़ मॉलिक्यूल पानी निकल गया, आधा मॉलिक्यूल बच गया, क्योंकि टोटल दो लिए थे तो दो में से डेढ़ निकल गया, आधा बच गया। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? आया समझ में? चलो फिर आगे चलते हैं। देश दूसरा, blue crystal of the copper sulphate are heated. अरे कल, क, ब्लू कलर के क्रिस्टल को गर्म करोगे तो क्या होगा? उसका नीला कलर उड़ जाएगा। नीला कलर क्या हो जाएगा?
उड़ जाएगा, क्योंकि ब्लू कलर के क्रिस्टल के अंदर जो होता है उसके अंदर पाँच वाटर होते हैं। कितने वाटर? पाँच। इसको बोलते हैं वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। क्या बोलते हैं?
Water of
क्रिस्टलाइजेशन, जिसके कारण इसका कलर होता है नीला। क्या होता है? ब्लू कलर का होता है। अब जैसे इसको गर्म करोगे भाई साहब तो इसका ब्लू कलर गायब हो जाएगा, क्योंकि इसका पानी निकल जाएगा। बोलो यस और नो। और ये व्हाइट कलर के क्रिस्टल में या कलरलेस क्रिस्टल में बदल जाएगा। बोलो डन।
हाँ वही
कोई दिक्कत?
यस सर।
क्या दिक्कत? यस सर बोल रहे हो दिक्कत में?
नहीं नहीं।
हाँ चलो भाई साहब आगे देखते हैं।
कलरलेस और वाइट।
कलरलेस, अरे ठीक है यार, अब ज़्यादा अमाउंट में देखोगे तो आपको व्हाइट दिखाई देगा, छोटे छोटे क्रिस्टल ले लोगे तो कलरलेस हो जाएगा। बोलो यस। चलो आगे पढ़ते हैं। Question number C, excess of carbon dioxide gas is pass through lime water. फू फूंक दिया excess of carbon dioxide gases को लाइम वाटर से। देखो भाई साहब दो चीजें हैं, लाइम वाटर मतलब होता है चूने का पानी, चूने का पानी मतलब C O H whole twice, C O H. अगर आप कम कार्बन डाइऑक्साइड फेंकोगे, अगर आप कम कार्बन डाइऑक्साइड फेंकोगे तो बच्चों आपके पास बनेगा कैल्शियम कार्बोनेट। क्या बनेगा?
Calcium carbonate.
मैं दिखाई देता हूं। लियो भाई साहब, ये है चूने का पानी, C O H whole twice plus कितना, C O two, C O two, क्या बन जाएगा? सी ए सी ओ थ्री। क्या बन गया? ये कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है बेटा, ये व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट होता है। किस कलर का? जिसके कारण कलर हो जाता है चूने के पानी का, यानी कि किसको बोलते हैं? लाइम वाटर, है ना। लाइम वाटर का जो कलर हो जाता है व्हाइट हो जाता है। क्या हो जाता है? बट सुनिए, यहाँ पे लिखा है एक्सेस। क्या लिखा है? अगर आप ज़्यादा अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड फेंकोगे बच्चों, तो ज़्यादा अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड फेंकने पर देखो यहाँ पर आपके पास कैल्शियम कार्बोनेट नहीं बनेगा, तब आपके पास बनेगा कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। क्या बनेगा? Calcium hydrogen carbonate. Reaction याद कर लेना, calcium carbonate plus C O two plus H two O plus H two O. आप यदि मतलब ये भाई देखो सी ए सी ओ थ्री पहले ही बन चुका था, है ना, सी ए सी ओ थ्री पहले ही बन चुका था, एच टू ओ पहले ही बन चुका था, आपने ऊपर से और सॉरी सी ओ टू पहले, और आपने ऊपर से और सी ओ टू डाल दी तो क्या बन जाएगा? Calcium hydrogen carbonate. बच्चों ये रिएक्शन अपनी कॉपी में लिख लो और इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, क्योंकि आपके बुक में ये रिएक्शन नहीं दी है। आपके बुक में केवल लिखा हुआ है कि जब लिमिटेड अमाउंट में आप कार्बन डाइऑक्साइड दोगे तो क्या होगा, तो ये नीचे वाली रिएक्शन जो सिंपल वाली है ये तो आपके बुक में दी गई है जो मैंने लिखी है, बट ज़्यादा अमाउंट वाली कार्बन डाइऑक्साइड की रिएक्शन आपकी बुक में नहीं दी हुई है, इसलिए इसको नोट कर लो अच्छे से। तो क्या बन जाता है बच्चों? कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, और इसका कोई रंग नहीं होता, ये कलरलेस होता है। क्या होता है? कलरलेस। ये कैसा होता है? कलरलेस। तो इस कलरलेस के कारण जो व्हाइट कलर बन गया था वो वापस गायब हो जाएगा, व्हाइट कलर वापस गायब हो जाएगा और प्लेन सोल्यूशन, कलरलेस सोल्यूशन का बिल्कुल क्लियर सोल्यूशन आपको दिखाई देगा। मतलब आप लिमिटेड अमाउंट में सी ओ टू दोगे तो आपको सोल्यूशन जो है थोड़ा सा सफ़ेद दिखाई देगा, बट अगर आप ज़्यादा अमाउंट में सी ओ टू दे दोगे तो आपका जो सोल्यूशन है वापस वो क्या हो जाएगा? कलरलेस हो जाएगा। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई साहब।
Yes
अगला क्वेश्चन है zinc granules are heated with the sodium hydroxide solution. ओ भाई साहब, Z N plus N A O H, याद आया कुछ? Metal plus base, metal plus equal to salt and hydrogen, salt and जी हाँ, और बनता है सोडियम जिंकेट।
Hydrogen.
क्या बनता है?
Sodium
यस, ये रिएक्शन भी लिख लो, बहुत ही काम की रिएक्शन, इंपॉर्टेंट है।
two Z N O two
ओके, हम्म, ये रिएक्शन भी बहुत काम की रिएक्शन है, तो इसको नोट कर लीजिए।
N A two Z N O.
हाँ हाँ तो बच्चों हम बात कर रहे थे इस रिएक्शन की। देखिए जब जिंक ग्रेनुअल को हीट किया जाता है सोडियम हाइड्रोक्साइड के सोल्यूशन में तो सोडियम जिंकेट फॉर्म हो जाता है। फॉर्मूला लिख लो बच्चों, N A two Z N O two, यहाँ पे टू एन एच ले लेना, जिंक के साथ लड़ाई कराओगे, N A two Z N O two, N A two Z N O two, N A two Z N O two, N A two Z N O two बन गया सोडियम जिंकेट, बिल्कुल सही, N A two Z N O two. और कौन सी गैस छूटेगी? हाइड्रोजन, बिल्कुल सही है। सेम टू सेम ऐसे ही हुआ करता है एसिड के साथ, सेम टू सेम एसिड के साथ ऐसा हुआ करता है। जब भी एसिड की लड़ाई होती है मेटल के साथ तो क्या बन जाता है? मेटेलिक सॉल्ट। क्या बनता है? Metallic salt. और कौन सी गैस छूटती है? हाइड्रो। बिल्कुल उसी जैसी ये भी रिएक्शन है कि भाई साहब जब मेटल के साथ बेस की रिएक्शन कराओगे, किसकी रिएक्शन कराओगे? बेस की। अभी आपने कराई थी एसिड की, किसकी कराई थी? एसिड की। अगर आप मेटल के साथ बेस की रिएक्शन कराओगे तो base plus metal equal to बनेगा सॉल्ट प्लस कौन सी गैस? हाइड्रोजन। बट फर्क क्या है, ये बहुत सारे मेटल ये रिएक्शन देते हैं और ये बहुत ही कम मेटल रिएक्शन देते हैं। एसिड की तो बल्ले बल्ले, मगर बेस की नहीं होती है बल्ले, बेस में बहुत ही कम मेटल रिएक्शन देते हैं। चलो आ जाओ भाई अगले क्वेश्चन में देखते हैं। अगला question, dilute HCl is added to hydrogen carbonate. लो भाई क्या बात कर दी यार, इसका तो बच्चा बच्चा जवाब दे देगा। डाइट हाइड्रोजन कार्बोनेट आपने HCl के साथ मिलाया है। जब भी कार्बोनेट में hydrogen gas HCl acid मिलाओगे, कार्बोनेट में HCl मिलाओगे तो क्या मिलेगा? Salt plus water plus CO2, carbon dioxide. Note कर लीजिए भाई साहब, NaHCO3 है ना, plus HCl equal to NaCl plus H2O plus CO2। तो यहाँ पर carbon dioxide gas, okay, sodium chloride solution बनेगा और CO2 गैस निकलेगी। बोलो समझ में आया? कोई प्रॉब्लम है बच्चों? ठीक है, अरे यस सर मत बोलो, नो सर बोलो, प्रॉब्लम नहीं है ना? हाँ प्रॉब्लम हो तो यस सर बोलो।
डोटा गाली हो।
बोलो कोई दिक्कत तो नहीं है? तो एक बार फिर से रिकॉल करते हैं क्या होगा बच्चों, देखो ध्यान से फॉर्मूले पर क्या होता है बेटा। दुनिया का कोई भी कार्बोनेट हो, दुनिया का कोई भी कार्बोनेट हो, दुनिया का कोई भी कार्बोनेट हो या बाई कार्बोनेट हो, या क्या हो, बाई कार्बोनेट, कार्बोनेट हो, बाई कार्बोनेट हो, अगर इनके साथ आप एसिड लड़ाओगे, अगर इनके साथ आप एसिड लड़ाओगे तो बनेगा salt plus H two O plus C O two.
Carbonate.
बोलो क्लियर है?
Yes sir.
Okay, तो इसका क्या है देखिए, iron filings are arrange in a pattern because of magnetic field exist around the magnet. क्योंकि यहाँ पर देखो इसका पहला पार्ट का जो क्वेश्चन था, पहले पार्ट का क्वेश्चन ये था कि आ, जो मतलब एक एक्टिविटी दी गई है कि एक बच्चा जो है जो मैग्नेट को मैग्नेट रख करके शीट में उसके चारों तरफ आयरन फिलिंग्स डाल देता है। तो बताइए आयरन फिलिंग्स जो एक पैटर्न में क्यों जमा हो जाती हैं? आंसर है iron filings arrange in a pattern because, because a magnetic field exists around a magnet and a magnetic force is exerted by the magnet within the magnetic field. तो देखिए डायग्राम में समझने की कोशिश करिए, यहाँ पर ये मैग्नेट रखा हुआ है और यहाँ पर इसकी फिलिंग्स रखी हुई है आयरन की। तो ये जो इसके कारण मैग्नेट के कारण मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है, वो मैग्नेटिक फील्ड इन आयरन के छोटे-छोटे पार्टिकल को, छोटे-छोटे पार्टिकल को किसमें एक लाइन में अरेंज करने का, एक फील्ड लाइन में अरेंज करेगा। बोलो करेगा कि नहीं करेगा? बिल्कुल उसी तरीके से जैसे आपके स्कूल का फिजिकल एजुकेशन टीचर होता है, उसके खड़े रहने पर आप अपने आप लाइन में चलते हो कि नहीं चलते? नहीं चलते। तो चलो बताते हैं बेटा, बात करते हैं तुम्हारे पीटी टीचर से, है ना। चलो भाई साहब देखो कौन कह रहा है पीटी टीचर नहीं पीटी मैडम है, फालतू बात नहीं करो। देखो भाई यहाँ पर, यहाँ पर जो है, चलो देखो भाई यहाँ पर, यहाँ पर इस तरीके से भाई साहब ये जो है ये अरेंज हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो भाई साहब ये अरेंज हो जाएँगे पार्टिकल, ठीक है ना, पार्टिकल अरेंज हो जाएँगे। तो पार्टिकल अरेंज क्यों हो रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर इनके ऊपर लग रहा है मैग्नेटिक फोर्स। क्या लग रहा है? और मैग्नेटिक फोर्स क्यों लग रहा है भाई? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड है। कहाँ तक है मैग्नेटिक फील्ड? थोड़ी दूर तक, जहाँ तक मैग्नेट की दादागिरी होगी वहाँ तक मैग्नेटिक फील्ड होगा, और जहाँ तक इसका फील्ड है वहाँ तक इसका फोर्स होगा। बोलो समझ में आया? चलो फिर अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वाई डू हो गया। What do lines along which the line iron fillings align represent? What do the lines along which the iron fillings align represent? भाई साहब along which the iron fillings align कह रहा है कि क्या रिप्रेजेंट करता है, क्या रिप्रेजेंट करता है, ओ, मतलब उन लाइंस के द्वारा क्या रिप्रेजेंट होता है जिसमें आयरन के टुकड़े अपने आप को अरेंज करते हैं। समझना समझना समझना, अच्छे से समझना। कह रहा है कि ये जो एक पैटर्न बन रहा है आयरन के टुकड़ों का, ये जो गोल गोल पैटर्न बना एग्जैक्टली, ये जो टुकड़ों का एक अलाइनमेंट बन रहा है, इस अलाइनमेंट के अंदर जो पीछे लाइन छिपी हुई है, सुनो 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 सुनो, इस अलाइनमेंट के पीछे जो लाइन छिपी हुई है वो क्या रिप्रेजेंट कर रही है? अरे भैया वो मैग्नेटिक फील्ड लाइन रिप्रेजेंट कर रही है। क्या रिप्रेजेंट कर रही है? मैग्नेटिक फील्ड लाइन को। Yes, the lines represent magnetic field lines. उसी में तो अरेंज होगा पार्टिकल, और कहां जाएगा? आ जाओ भाई अगले क्वेश्चन में। What does the crowding of the iron filings at the end magnet? भाई मैग्नेट के कोने पर जो क्राउडिंग हो रही है लाइंस की, मैग्नेट के कोने पे ही देखो बिल्कुल आकर के जुड़ गई एक दूसरे से, क्राउडेड है कि नहीं है? हाँ बहुत सारी हो गई है। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? बिल्कुल सही, स्ट्रेंथ रिप्रेजेंट कर रहा है। बट ये तो बताओ हाई स्ट्रेंथ की लो स्ट्रेंथ?
बिल्कुल सही बात है, ये high strength of magnetic field को रिप्रेजेंट कर रहा है कि मतलब वहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, हाई होगा। The crowding of the iron filings at the end of the magnet indicate that the strength of the magnetic field is maximum near the poles of the magnet. चलो भाई आगे आ जाओ, अगला क्वेश्चन क्या है? अरे list the properties of magnetic field lines. भाई साहब इतनी बड़ी प्रॉपर्टी लास्ट में दे दी है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की प्रॉपर्टी लिस्ट करो। चलो तो कुछ प्रॉपर्टी लिख देते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की। बोलो कहाँ से निकलती हैं और कहाँ से पास होके जाती हैं? साउथ की तरफ। तो नॉर्थ से होके निकलती हैं और साउथ से होकर के मैग्नेट के अंदर चली जाती हैं। ये क्लोज होती कि ओपन होती हैं? अरे ये क्लोज होती कि ओपन होती हैं? ये क्लोज होती हैं। कैसी होती हैं? हाँ, टूटी फूटी होती कि कंटिन्यूअस होती हैं? तो magnetic field lines are close continuous कर, बिल्कुल सही बात। दूसरा, अगर किसी पॉइंट पर टेंजेंट खींच दोगे तो उस पॉइंट पर क्या मिलेगी? डायरेक्शन। क्या मिलेगी? Direction of magnetic field. The tangent at any point on the magnetic field lines give the direction of the magnetic field at that point. अरे तीसरे पॉइंट की बात करो, आ जाओ भाई। क्या दो लाइनें आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर सकती हैं? नो, कभी भी दो लाइनें आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर सकती है। हाँ, जहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड तेज हुआ करता वहाँ पर बताओ वो क्राउडेड होती हैं कि रेयर रेयर होती हैं? रेयर रेयर नहीं होती, क्राउडेड होती हैं। क्या होती हैं? Crowded. They are crowded in a region of strong magnetic field and are far from each other in the weak magnetic field. जहाँ पर रीजन स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड कमजोर होता है वहाँ वे एक दूसरे से दूर दूर हुआ करती हैं, और जहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग होता है वहाँ वे एक दूसरे से पास हुआ करती हैं। बोलो क्लियर हो गया?
सर ये संस्कार।
ओके, तो चलिए आ चुके हैं। देखिए आर वाला क्वेश्चन आ चुका है, देखने में खतरनाक लग रहा है मगर है बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन। आइए देखते हैं क्या कह रहा है। A B is a current carrying conductor. लो भाई साहब, ए बी कैसा कंडक्टर है? करंट कैरिंग कंडक्टर है। In a plane of paper shown in the figure. अब ए बी ये करंट कैरिंग कंडक्टर है, ये देख लीजिए आपके सामने जो स्क्रीन पे दिख रहा है, इससे करंट जा रही है ऊपर की तरफ, ऊपर करंट। ओके, क्वेश्चन क्या कह रहा है? What are the direction of the magnetic field produced it by point P and Q. भाई पी पॉइंट पे और क्यू पॉइंट पे जो है मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा? पी पॉइंट पे और मैग्नेटिक फील्ड पे, क्यू पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा? तो यहाँ पे देखिए पॉइंट दो दिए गए हैं। अब सबसे पहला कह रहा है what are the direction of the magnetic field produced by the by it at the point P and Q. बच्चों ध्यान से देखो, ये करंट जो है ऊपर की तरफ जा रही, तो अपने अंगूठे को, अपने अंगूठे को ऊपर की तरफ करो, सब लोग अपने अंगूठे को ऊपर की तरफ करो सामने स्क्रीन के, और स्क्रीन के सामने देखो लेफ्ट साइड में और राइट साइड में। राइट साइड में आपकी उंगलियाँ कहाँ जा रही हैं? अंदर की बाहर?
अंदर। और लेफ्ट साइड में उंगलियां बाहर निकल रही कि नहीं निकल रही हैं?
बाहर निकल
हाँ, तो भाई साहब इस तरफ आपकी उंगलियां निकल रही हैं, क्यू पॉइंट पर आपकी उंगलियां बाहर आ रही हैं, आ रही कि नहीं आ रही हैं? तो क्यू पॉइंट पर आपकी उंगलियां बाहर आ रही हैं, इसका मतलब क्यू पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा? आउटसाइड। कैसा होगा? आउटसाइड। और इस तरफ मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा? इनसाइड, क्योंकि यहां से लाइंस ऑफ फोर्सेस निकलेंगी इस तरीके से और यहां पे अंदर घुसेंगी, फिर बाहर निकलेंगी इधर से पुट से। समझ में आया ना? तो इधर से बाहर निकलेंगी और इस वाले पेपर में कहाँ जाएंगी? अंदर। तो इधर का फील्ड जो होगा वो क्या होगा? इनसाइड, और इधर का फील्ड क्या होगा? आउटसाइड। तो पहला क्वेश्चन हो चुका है, देखते हैं आंसर। फर्स्ट का answer, by applying right hand thumb rule we the direction of the magnetic field at point P will be into the plane of the paper, at point Q will be direction will be out of the plane. मतलब P point पे into the plane होगा और Q point पे क्या होगा? Out of the plane. P point पे into the plane और Q point पे out of the plane. Check कर लें एक बार भाई साहब, P और Q। P point पर into the plane और Q point पर out of the plane, exactly. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, question number B. State the rule to find the direction of the magnetic field round a current carrying conductor. बताओ भाई, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन पता करने के लिए कौन सा रूल लगता है?
Right hand
वेरी गुड, बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर है राइट हैंड थंब रूल। कौन सा रूल लगेगा? Right hand thumb rule. अगर आपको डायरेक्शन पता करना है तो आप राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल करेंगे। The rule to find the direction of the magnetic field around a conductor is the right hand thumb rule, which states that the imagine you are holding a current carrying wire and in ri-, in your right hand such that the thumb is stretched along the direction in the current, then the direction in which the finger wrap around the conductor will give the direction of the field lines magnetic field. बच्चों देखो यहाँ पर जो है, यहाँ पर आपके पास इतने सारी डेफिनेशन लिखी हुई है, बट आपको केवल एक लाइन में लिखना है। ये आपके रेफरेंस के लिए दिया हुआ इतना सारा मैटर, बट आपको केवल यहाँ पर एक लाइन लिखना था, राइट हैंड थंब रूल, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, draw the diagram showing the pattern of the magnetic field. भाई ओर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट याद है, मैंने पहली क्लास में पढ़ाया था, बोलो यस और नो। तो वही वाला आपको डायग्राम यहाँ पे बना देना है। ये देखो भाई साहब ओर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट है ना, या राइट हैंड थंब रूल का डायग्राम बना दो। ये देखो यहाँ पे एक कंडक्टर है, कंडक्टर में करंट जा रही है और यहाँ पे उंगलियां आपकी बाहर आ रही हैं, तो इस तरफ फील्ड कहाँ आएगा? बाहर। और इस तरफ उंगलियां अंदर जा रही हैं, तो इस दिशा में फील्ड कैसा जाएगा? अंदर। क्लियर हुआ? तो ये डायरेक्शन ऑफ करंट है, बोलो यस और नो। और ये जो छल्ला दिख रहा है ये क्या दे रहा है? Direction of field, direction of, जी हाँ, कौन सा फील्ड? बिल्कुल सही, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। चलो डन, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर डी। हाँ, when R1 greater than R2, R1 greater than R2, where will be the strength of the magnetic field will be larger? चलो भाई साहब दो डिस्टेंस दी गई हैं, एक है R1 एक है R2। अब कह रहा है कि R1 ज्यादा है, मतलब ये वाली दूरी ज्यादा है, ये वाली दूरी, ओके। जो ये आप ये दूरी देख रहे हो जो R1 है, R1 वाली दूरी मान लो R1 है पाँच, पाँच सेंटीमीटर, कितने सेंटीमीटर? और R2 मान लो कितने सेंटीमीटर कम है, मतलब 2 सेंटीमीटर। तो बच्चों मुझे बताओ कि ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड कहाँ पर होगा, 5 सेंटीमीटर पर कि 2 सेंटीमीटर पर?
बिल्कुल सही, दो सेंटीमीटर पर, क्योंकि कंडक्टर से जो दो सेंटीमीटर वाला वायर है वो पास में है। कहाँ पे है? पास में है। और पास में होने पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है? स्ट्रॉन्ग। जितना ज़्यादा आगे जाओगे मैग्नेटिक फील्ड कम हो जाएगा। तो भाई साहब आपके पास R one greater than R two है, तो जो बी वन पहला मैग्नेटिक फील्ड होगा वो कम होगा और जो दूसरा मैग्नेटिक फील्ड है वो क्या होगा? ज़्यादा होगा। बोलो क्लियर हो गया? So the magnetic field, magnetic field B inversely proportional to the distance. Now R1 greater than R2 or point Q is closer than point P. So the magnetic field is stronger at point Q and weaker at point P. मतलब Q point पर magnetic field strong होगा और P point पर magnetic field weak होगा। बोलो क्लियर है बच्चों? चलिए तो बच्चों सेक्शन ई की शुरुआत हो चुकी है। चलते चलते हम सेक्शन ई पे आ चुके हैं। आइए पढ़ते हैं सेक्शन ई क्या कह रहा है। Question number three thirty seven to thirty nine case based question है और इसमें दो से लेके विथ टू और थ्री सब सब पार्ट्स है, इंटरनल चॉइसेस प्रोवाइडेड। ठीक है, मतलब जो इसमें और लगा हुआ और वाला कर देना जो तुमको इजी लगेगा। लो पढ़ता हूँ। During a chemical reaction both of form, both of the form, both the form and composition of matter are change. ठीक है, old substance are converted new substance which have unique physical and chemical properties their own. Chemical reaction can be double displacement reaction which have the general form. देखो भाई साहब डबल डिस्प्लेसमेंट का फंडा समझो, आपको ये पढ़ा भी रहा है, मतलब लर्निंग भी दे रहा है। ए बी सी डी, तो देखो भाई साहब ए मान लो प्लस है और बी क्या है माइनस, और इधर पे सी प्लस है और डी क्या है माइनस। तो पहले ए का पार्टनर बी था, बोलो ए का नया पार्टनर क्या होगा डी, तो ए और डी बन जाएगा। बी का नया पार्टनर क्या होगा, तो क्या बन जाएगा सी बी या बी सी बन जाएगा, बन जाएगा ना। ऐसी रिएक्शन को बोलते हैं डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ध्यान से पढ़ते जाओ क्या कह रहा है। Here A B and C D are usually aqueous ionic compound. जो ए बी और सी डी होते हैं दोनों एक्वस आयनिक कंपाउंड हुआ करते हैं या एसिड होते हैं। Consisting of aqueous ion A plus and B minus. सही बात है भाई साहब, ए बी में ए प्लस होगा और बी माइनस होगा, and C plus and D minus, C plus होगा या डी माइनस होगा। When a double displacement reaction occurs the cation and anion switch partner, मैंने बताया अपने अपने पार्टनर को बदल देते हैं, resulting in the formation of two new ionic compound AD and CB, which, uh, one of which is in solid state. The product is an insoluble ionic compound called a precipitate. ऐसा कोई प्रोडक्ट जो पानी में घुलता ना हो उसको हम क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट। आइए देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देखते हैं, देखिए यहाँ पे ए क्या है प्लस है, बी क्या है माइनस, और सी क्या है प्लस, और डी क्या है माइनस। तो देखिए ए के साथ A N C R cation positive ion and B N D R anion. A और सी जो है अपने पास पॉजिटिव है, तो देखिए यहाँ पे ए अपने आप को स्विच कर लेगा। पहले ए का पार्टनर कौन था, बी था, अब बोलो ए का नया पार्टनर कौन होगा? सी नहीं होगा, डी होगा। क्या होगा? थोड़ा सा एरो डिस्टर्ब बन गया है। ए का नया पार्टनर क्या होगा? डी। और सी का नया पार्टनर क्या होगा? बी। तो नए आयनिक कंपाउंड में सी किसके साथ जुड़ जाएगा? बी के साथ। और ए किसके साथ जुड़ जाएगा? डी के साथ। तो ये कौन सी रिएक्शन है? डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ठीक है, पॉजिटिव आयन को क्या बोलते हैं? केटायन। क्या बोलते हैं? केटायन। और निगेटिव आयन को क्या बोलते हैं? एनायन। चलिए क्वेश्चन आ चुका है number 1। When hydrogen sulfide gas is passed through a blue solution of the copper sulfate, okay, a black precipitate of what of copper sulfide is obtained in sulfuric acid so formed remained in the solution. What type of this reaction is called? भाई सो सिंपल है, देखो प्रेसिपिटेशन का नाम ले लिया, प्रेसिपिटेशन का नाम ले लिया।
Double
दुनिया में जितनी भी प्रेसिपिटेशन रिएक्शन है वो सबकी सब है डबल डिस्प्लेसमेंट। कौन सी है?
double displacement.
तो आंसर ये कौन सी रिएक्शन होगी? Double displacement reaction. आइए देख लेते हैं बच्चों इस रिएक्शन को। Yes, the reaction between copper sulphate and hydrogen sulphide, CuSO4 और हाइड्रोजन सल्फाइड के बीच की जो रिएक्शन है is a double displacement reaction as the positive and negative ion interchange their places.
Is the
भैया कॉपर था सल्फेट के साथ, हाइड्रोजन था सल्फर के साथ, बोलो हाँ इंटरचेंज हो गया, कॉपर किसके साथ जुड़ गया? सल्फर के साथ। और SO4 किसके साथ? H2 के साथ, बन गया CuS plus H2SO4। Clear है? हाँ, CuSO4, CuS क्या होता है बेटा? ब्लैक कलर का कॉपर सल्फाइड ब्लैक कलर का प्रेसिपिटेट होता है, ब्लैक कलर का। हाँ, as a black precipitate of copper sulphide is formed, the physical state of CuS is known as solid. क्या होता है? सॉलिड, क्योंकि ये नीचे जाकर के सेटल हो जाता है। तो बच्चों CuS की जो फिजिकल स्टेट होगी वो क्या होगी? क्या होगी?
solid.
सॉलिड होगी। CuS यानी कॉपर सल्फाइड की जो फिजिकल स्टेट होगी क्या होगी?
Solid.
सॉलिड, क्योंकि नीचे जाकर के बॉटम में तली के नीचे जम जाएगा। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर? मगर H2SO4 जो है वो आपको एक्वस फॉर्म में मिलेगा। H2SO4 सॉलिड नहीं होगा, H2SO4 आपको एक्वस में मतलब पानी के फॉर्म में घुला हुआ मिलेगा, एक्वस सोल्यूशन। इसलिए इसके नाम के पीछे क्या लगा है? एक्वस। क्या लगा है? एक्वस। चलिए तो दो आंसर इसके, एक आंसर तो हो गया इसका। What happens when reaction between, चलो भाई साहब अब अगला क्वेश्चन है what happened when the reaction occur between the potassium iodide and lead nitrate. इसी चैप्टर में मेरे ख्याल से ये रिएक्शन आई थी, पोटेशियम आयोडाइड और लेड नाइट्रेट। तो ये लिखा पोटेशियम आयोडाइड और लेड नाइट्रेट, तो आपको पता है पीबी किसके साथ जुड़ा जाएगा? आई के साथ, और बना लेगा PbI2। क्या बना लेगा?
P B I
और क्या बन जाएगा? KNO3। क्या बन जाएगा? KNO3 का एक्वस सोल्यूशन। और PbI2 किस कलर का होता है? येलो कलर का। किस कलर का? येलो कलर का। बोलो समझ में आया कि नहीं आया?
हाँ चलिए तो देखिए क्या लिखा है। Any reaction that produces a precipitate insoluble solid is that separates from the solution can uh, be also called a precipitation reaction. For example, when potassium iodide is added to the lead nitrate solution, a yellow precipitate of the lead iodide is formed along with the potassium nitrate solution. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, देखते हैं। तो ये तो हो गया, अब इसके और में आ गया है, इसके और में। ओके, थ्योरी यही है बच्चों, मतलब ऊपर जो पढ़ा है उसी पर बेस दूसरा क्वेश्चन दिया गया है। बहुत खतरनाक सा, बहुत बड़ा सा क्वेश्चन है, आराम आराम से पढ़ना पड़ेगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। आ जाओ भाई। Two metal X and Y form the salt X S O four, तो मतलब एक मेटल का जो सॉल्ट है उसका नाम है क्या, एक्स एस ओ फोर। अब बेटा मेरे सल्फेट आयन की वैलेंसी होती है माइनस टू, कितनी होती है? तो यकीनन एक्स की वैलेंसी कितनी हो रही होगी, प्लस टू। चलो दूसरा है Y to S O four, कितना है, Y two S O four. Sulphate की वैलेंसी कितनी होती है, माइनस टू, तो वाई की वैलेंसी कितनी हो रखी होगी, प्लस टू नहीं होगी क्योंकि वाई के दो यूज हो रहे हैं, कितने यूज हो रहे हैं, दो, तो इसलिए एक वाई की वैलेंसी कितनी हो रखी होगी, प्लस वन, कितनी हो रखी होगी, प्लस वन। हाँ, the solution of the X S O four is a blue colour, मिल गया, ये है कॉपर, क्या है ये, Copper है, मतलब ये कॉपर सल्फेट है, मतलब ये है C U S O four, क्या है ये, C U S O four है, है कि ना है?
Copper. Yes sir.
हाँ, solution of X S O four is a blue colour, whereas that of the Y two S O four is a colourless, Y two S O four is a colourless.
Colourless.
ठीक है भाई साहब। हाँ, when barium chloride solution is added to X S O four, जब बेरियम क्लोराइड का सोल्यूशन जो है एक्स एस ओ फोर के साथ ऐड किया जाता है तो एक प्रेसिपिटेट बन जाता है along with a salt which turns solution green, एक salt, uh, which turns solution green. And when barium chloride solution is added to the Y two S O four, the same precipitate Z is formed along with the colorless common salt. Identify X, Y and Z. चलो भाई साहब बोलो, X का पता लगा लिया कि नहीं लगाया?
C U S O.
X का पता लगा लिया है सी यू। अब आपके पास आपको Y का पता लगाना है, ठीक है ना, Y का पता लगाना है आपको और Z का पता लगाना है, ठीक ना, Y और Z का। आइए Y और Z का पता लगाते हैं। चलो देखो बच्चों, हाँ, It is given that the salt solution XSO4 is a blue color. As we know that the solution of the copper sulfate is blue in color, therefore X is a copper. बोलो yes or no? हाँ, on heating barium chloride solution to CuSO4 solution. देखो भाई साहब, कह रहा बेरियम क्लोराइड को CuSO4 के साथ आप गर्म करेंगे तो CuSO4 और बेरियम क्लोराइड को मिला दो। लो भाई साहब रिएक्शन मैं यहाँ लिखता हूँ कोने में, समझने की कोशिश करना। CuSO4 plus B A C L two, B A C L two, बोलो यस और no. Chlorine, copper plus sulphate minus, barium plus और क्लोरीन माइनस, तो भैया पार्टनर बदल दो, C U C L two plus B A S O four. आ गया समझ में? हाँ, तो कह रहा जब वाइट, तो कह रहा on adding barium chloride with solution to C S O four, a white precipitate of the barium sulphate. तो भाई साहब इस समय जो प्रेसिपिटेट बनता है वो क्या होता है? बी एस ओ फोर। तो बी एस ओ फोर का प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा, which is also formed when barium chloride solution is added to the solution of the sodium sulphate. So therefore Y is sodium and Z is barium, Z is barium, ठीक है ना। वाई यहाँ पे क्या होगा? सोडियम होगा, जेड। ये बच्चों बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इसको तीन चार बार जब आप पढ़ोगे तब आपके मन में होगा कि क्या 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 दिया गया है, और फिर आप इसको सॉल्व कर पाओगे, क्योंकि इसमें क्वेश्चन तो ईजी है, बट कह रहा है देखो, कह रहा है कि barium sulphate solution is added to Y two S O four. कह रहा है Y to S O four के साथ हम बेरियम सल्फेट को ऐड करते हैं तो सेम प्रेसिपिटेट जेड बनता है। तो सेम प्रेसिपिटेट जेड क्या बना अपने पास? बी एस ओ फोर। क्या बना? तो Z equal to B S O four अपने पास बना। तो कह रहा है बताइए कि एक्स वाई जेड क्या होगा। तो अपने पास जेड का वैल्यू जो आया वो कितना हो गया? Z is barium, Z is barium. Clear है? ठीक है, इसको थोड़ा एक बार फिर से करिएगा, मैं इसको एक दोबारा बोल रहा हूँ, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है, यहाँ लिख भी देता हूँ मैं डिफिकल्ट। हाँ ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है, इसको रीड बिफोर एग्जाम, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है, हाँ ये करके जाइए, नहीं तो हवा नहीं लगेगी इस क्वेश्चन में। चलो आ जाओ अगला क्वेश्चन में आते हैं। लो अगला क्वेश्चन है भाई लाइट का। अगला क्वेश्चन है लाइट का, ठीक है। अगले क्वेश्चन में लाइट की पूरी प्रोसेस दी गई है और लाइट की पूरी प्रोसेस के बाद कुछ आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। हम्म, मैंने ये बताओ भाई साहब, क्या आपने टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पढ़ा लाइट में कि नहीं पढ़ा? पढ़ा। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होता है इसमें बताया गया है, और लाइट की एक प्रोसेस हुआ करती है जिसको हम बोलते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। बातें मत करो बच्चों, लाइट की एक प्रोसेस हुआ करती है जिसको बोलते हैं हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। हम्म। अब हम आपको पहले वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन आपको समझा देते हैं इस डायग्राम के माध्यम से। देखिए इस डायग्राम के माध्यम से यहाँ पर आपके पास में नीचे का मीडियम है डेंसर, बोलो हाँ, और ऊपर का मीडियम है रेयर। जब लाइट डेंसर से रेयर में चलती है तो away from the normal bend होती है, बोलो यस और नो।
Yes sir.
तो ये देखो ये लाइट चली away bend from the normal, हो गई अवे,
Yes sir.
ठीक है। ऐसे एंगल, अगर इंसिडेंस एंगल बढ़ाओगे तो रिफ्रैक्शन एंगल भी बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा?
बिल्कुल बढ़ेगा।
बिल्कुल बढ़ेगा। आपने इंसिडेंस एंगल बढ़ाया, बट हुआ क्या, जो लाइट रही थी वो हो गई इसके पैरेलल हो गई सरफेस के। क्या हो गई? पैरेलल। पैरेलल मतलब ये एंगल कितने डिग्री हो गया? 90 डिग्री। कितना एंगल हो गया? 90 डिग्री। तो वो एंगल जिस पर जिस पर रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री होगा, वो एंगल इंसिडेंस का जिस पर रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री होता है, उस एंगल को बोलते हैं हम क्रिटिकल एंगल। क्या बोलते हैं उसको हम? Critical angle. देखो पढ़ लो, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दो। वो एंगल जिस पर रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री हो जाता है उसको बोलते हैं क्रिटिकल एंगल। जैसे यहाँ पर ये जो एंगल है theta C, C for critical, okay, ऐसा एंगल जिस पर कि रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री हो जाता है उस एंगल को क्या बोलते हैं? Critical angle. बट यदि आपकी लाइट रे क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा एंगल पे आएगी तो लाइट रे दूसरे मीडियम में न जा करके उसी मीडियम में वापस चली जाएगी। इस इवेंट को बोलते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो इसके लिए दो शर्तें हैं। Number one, light ray denser to rarer जाना चाहिए, और दूसरी कंडीशन है डेंसर टू रेयरर पहली कंडीशन, और दूसरी कंडीशन है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस की जो वैल्यू है, एंगल ऑफ इंसिडेंस जो होता है ना ना 90 से ज़्यादा वो नहीं होना चाहिए, एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा, क्रिटिकल एंगल से, ये देखो क्रिटिकल एंगल पे 90 डिग्री पे हो गया था ना, अब ये क्रिटिकल एंगल से और ज़्यादा, मतलब आपने लाइट को और उठा लिया, ये देखो इतना पहले, हाँ ये क्रिटिकल एंगल एक ऐसा एंगल है, लिमिटिंग एंगल है, उससे सीमा से ज़्यादा जाओगे तो लाइट दूसरे मीडियम में न जा करके उसी मीडियम में मुड़ के चली जाएगी।
मतलब एक ऐसा एंगल है मीडियम में लौट आए।
समझ में आ गया ना? बिल्कुल। तो इसलिए यहाँ पर ये कहलाता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। और इसका इस्तेमाल जो होता है, इसका इस्तेमाल किया जाता है भाई साहब, वो आजकल जियो फाइबर नेट वगैरह जितने भी चलते हैं, ये एक प्रकार के विशेष प्रकार के फाइबर से चलते हैं। जैसे आपने नाम सुना है जियो फाइबर, तो जियो फाइबर में एक प्रकार का विशेष प्रकार की तार आई होती है जिसमें अंदर होता है ग्लास का कोर, अंदर क्या होता है ग्लास का, उसके ऊपर होती है ग्लास की क्लैडिंग एक होती है, मतलब ग्लास पहला छोटा पतला वाला ग्लास, उसके ऊपर एक और ग्लास, उसके ऊपर प्राइमरी बफर डाला जाता है और उसके ऊपर जैकेट मोटी सी होती है प्लास्टिक की। तो ये कहलाता है, इसको बोलते हैं हम फाइबर ऑप्टिकल। क्या बोलते हैं इसको?
Fibre
Fibre optical. खैर तो आप सीधे क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन करते हैं इसका। हाँ लो भाई साहब, क्वेश्चन क्या है? How will the speed of the light change when light is incident cladding of an optical fibre? कह रहा है कि बताइए लाइट की स्पीड किस तरीके से बदलती होगी, लाइट की स्पीड जो है किस प्रकार से बदलती होगी। तो बच्चों ध्यान से सुनो, लाइट की स्पीड कैसे बदलती है। भाई क्लैडिंग में लाइट जा रही है तो अंदर का मीडियम रहता है, जो बीच वाला मीडियम रहता है, यहाँ वाला, वो रहता है डेंसर। क्या रहता है?
denser
डेंसर, क्योंकि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए लाइट को जाना पड़ता है denser to rarer, denser to, तो ये वाला मीडियम डेंसर है और ये वाला मीडियम क्या है बच्चों?
rarer
रेयरर है।
rarer
नीचे वाला मीडियम रेयरर है, तो डेंसर से रेयरर में जाने पर लाइट की स्पीड क्या होती है? बढ़ती है, लाइट की स्पीड बढ़ेगी। तो इसका आंसर देखिए, मैं पहला आंसर इसका पढ़ता हूँ। यस, हाँ देखिए पहला आंसर है, the refractive index of the cladding is less than that of the core as refractive index of a medium varies inversely with the speed of light of the medium. बच्चों क्या कह रहा है ये ध्यान से सुनो, ये कह रहा फॉर्मूला जो मैंने आपको क्लास में बताया, v is inversely proportional to mu. V is inversely proportional to mu मतलब जो वेलोसिटी ऑफ लाइट होती है वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। अगर म्यू की वैल्यू कम होगी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम हो जाएगा, तो बताओ v का मान क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। V का वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। V की वैल्यू बढ़ जाएगी, V की वैल्यू बढ़ जाएगी। ध्यान दीजिए यहाँ पे, ध्यान दीजिए, हाँ, as refractive index of the medium varies inversely speed of the light in the medium, the speed of the light will be less in the core that in cladding. ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या होता है भाई साहब, यहाँ पर जो रेज होती हैं डेंसर टू रेयर पे जाती है, डेंसर टू रेयर पे। समझना भाई साहब, मैं ऑप्टिकल फाइबर बना रहा हूँ, ये अंदर वाला ग्लास है, अंदर वाले ग्लास का जो मटेरियल होता है वो डेंसर होता है, मतलब गाढ़ा होता है, और बाहर वाले ग्लास का मीडियम कैसा होता है, रेयर होता है। तो डेंसर से रेयर जाने पर स्पीड ऑफ लाइट क्या होती है, बढ़ती है। क्या होती है, बढ़ती है। तो यहाँ पे ये क्यों लिख रहा है speed of light will be less, मेरे को थोड़ा सा मिस्टेक लग रही है, इस क्वेश्चन पे गोला लगाते हैं अपन, है ना। Speed of light will be less नहीं होना चाहिए, speed of light will be more होना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि डेंसर टू रेयरर है। ये वाला ग्लास को डेंसर होता है और ऊपर वाली क्लैडिंग जो होती है वो रेयरर हुआ करती है, तो डेंसर टू रेयरर जाने पे जो स्पीड होती है वो बढ़ती है, ठीक है ना। यस, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब इसको कभी और डिस्कस करते हैं, फिर इसमें और कुछ निकालेंगे।
ठीक है, तो अगला क्वेश्चन
अगला क्वेश्चन देखिए, how will speed of light हो गई। The speed of light in a certain material 50% of the speed in vacuum, what is the refractive index. देखो भाई सिंपल क्वेश्चन आया, बहुत इजी क्वेश्चन है। दूसरा वाला पार्ट, दूसरे वाले पार्ट में आपसे बोला गया है कि किसी मटेरियल में स्पीड ऑफ लाइट जो है वैक्यूम का आधा है, वैक्यूम का क्या है, आधा। तो बच्चों आपको पता है relative refractive index 1 mu two, formula पता है, 1 mu two is equal to mu two refractive index of the second medium upon refractive index of the first medium. बोलो यस और no, equal to V one upon V two. V one मतलब पहले मीडियम में स्पीड, तो पहले मीडियम में लाइट की स्पीड क्या है, एयर है, सी है, बोलो यस और नो। और दूसरे में कह रहा है कि आधा हो जाती है स्पीड लाइट की, सी बाई टू, सी से सी क्या हो गया, टू सबसे कहाँ आ गया, ऊपर, तो आंसर कितना हो गया इसका 2, कितना आंसर हो गया 2, क्लियर हो गया।
कैंसिल।
इसलिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ पे कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा, क्लियर है।
Any problem?
No.
चलिए तो इसमें आंसर हो गया सी बाई टू। चलो क्वेश्चन है, whenever light travels from one medium to another what is the angle of refraction? Whenever light travel from one medium to another what is the angle of refraction? जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या हुआ करता है? भाई साहब देखो, जब भी लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो दो चीजें हो सकती हैं, या तो हाँ एक से दूसरे मीडियम में ट्रेवल किया करती है तो दो चीजें हुआ कर सक-, करती हैं, या तो light bending away from the normal
सर क्या एक से दो।
या फिर towards
या light bending towards the normal. तो जो रिफ्रैक्शन एंगल होता है या तो वो इंसिडेंस एंगल से बड़ा हो जाता है या रिफ्रैक्शन एंगल इंसिडेंस एंगल से छोटा हो जाता है।
छोटा हो जाता
समझ में आ गया ना?
वही वही।
यस सर।
अगर light bending away from the normal हो जाता है तो इंसिडेंस रिफ्रैक्शन एंगल जो होता है वो इंसिडेंस एंगल से बड़ा हो जाता है, और अगर light bend towards the normal होता है तो जो रिफ्रैक्शन एंगल होता है वो इंसिडेंस एंगल से छोटा हो जाता है।
वो इंसिडेंट छोटा
ठीक है ना?
यस
बस यही इसमें लिखना था कि इसमें एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होता है, तो या तो ये बड़ा हो जाता है या तो ये छोटा हो जाता है। ठीक है,
यस।
चलिए अगला question, what are the two condition for the total internal reflection of light. देखो मैंने दो कंडीशन आपको बताई हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए। नंबर वन, लाइट रे को कहां से कहां जाना चाहिए, रेयरर टू डेंसर कि डेंसर टू रेयरर?
डेंसर
कहाँ से कहाँ के
कहां से कहां जाना चाहिए टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए? Denser to rarer, denser to rarer.
denser to rare
तो पहली चीज कंडीशन है light ray should be travel from denser medium to the rarer medium. और दूसरी कंडीशन मैंने आपको बताई कि the angle of incidence should be greater than critical angle. जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होना चाहिए। ठीक है ना, इस क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होना चाहिए।
क्रिटिकल।
हाँ, इंसिडेंस एंगल जो है क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होना चाहिए। अब मैं बच्चों आपको रिकमेंड करूंगा कि ये जो पैसेज वाले क्वेश्चन हुआ करते हैं ना, आप इनको ये मत के, ये मान के मत चलो कभी कि ये पैसेज है। बच्चों ये, ये, ये आपकी पूरी पूरी बुक का एक एक पन्ना है एक तरीके से। ये पूरी पूरी आपकी बुक का एक इन्फॉर्मेशन आपको दे दी गई है कि इतना पढ़ो और इतना पढ़ने के बाद अपने मन से इसका आंसर निकालो।
सर वो मैच ऐच नहीं करता ऊपर से कुछ।
वही तो।
ठीक है, वो देखो मैच ऐसे डायरेक्ट नहीं करेगा आपको, मगर अपना दिमाग चला के कुछ लॉजिक निकालना पड़ेगा, समझ गए, तब ये बनेगा। तो ये अच्छा पेपर है, बहुत तगड़ा पेपर है। मैं यहाँ पे देख रहा हूँ ये पेपर अच्छा, बहुत ही शानदार पेपर है।
सर लेवल बढ़ते जा रहे हैं ना, इलेवेंथ वाला और तगड़ा होगा।
हाँ हाँ, देखते हैं अब इसको। अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन भाई साहब, मेरे को अब इलेक्ट्रिसिटी है, इतना मैं पढ़ नहीं रहा हूँ क्योंकि मेरे को इलेक्ट्रिसिटी के न्यूमेरिकल पता है सारे कैसे होते हैं। अब वो जो भी होना होगा अंदर हो रहा होगा, मैं तो सीधे क्वेश्चन पे आता हूँ। देखो भाई साहब क्वेश्चन पे है, पहला क्वेश्चन है, how is the heat are produce in a resistor related to I R N T according to the Joule's law. लो भाई साहब सिंपल जूल्स लॉ पूछ लिया है, I square equal to R T, I square equal to, लियो भाई बता दो कि भाई साहब H equal to होता I square R T. According to the Joule's law of heating, heat produce in a conductor of resistance is given by H equal to I square R T, where I is the current, R is the resistance and T is the time.
time.
और डिटेल में बात कर दी भाई साहब ने, H proportional to I square, H proportional to R and H proportional to T.
H proportional to T.
चलो भाई साहब बिल्कुल कंबाइन कर दिया, पहला आंसर मिल गया। 39 का दूसरा आंसर है, find the heat energy produced by resistance 5 ohm when 3 ampere current is low. भाई साहब बताओ, कह रहा है कि बताइए कितनी एनर्जी होगी जब 5 ओम में से 3 एम्पियर की करंट निकल रही है। 5 ओम में से कितने की
तीन
तीन।
और कितने समय तक?
दो
2 मिनट तक। तो लगा दो formula I square R T का। किसका फार्मूला लगा दो?
I square R
I square R T. H बराबर आई स्क्वायर आर टी। बोलो कितने एम्पियर है? 3 एम्पियर।
तीन ampere five yes sir.
रेजिस्टेंस कितना है? 5 है। बोलो यस और नो? सो रेजिस्टेंस भी 3 ओम है क्या? रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस 5 ओम है।
फाइव है
अरे भाई साहब हाँ, तो रेजिस्टेंस कितना है? 5। और बोलो कितने मिनट तक बोला है? 2 मिनट तक। कितने मिनट तक बोला है? 2 मिनट तक। तो मिनट को सेकंड में बदलो। थोड़ी सी यहाँ पर मिस्टेक हुई है, मिनट को नहीं, नहीं कोई मिस्टेक नहीं है। Actually I square R into T, I square को बंदे ने 3 इंटू थ्री लिख दिया। क्या लिख दिया? 3 इंटू थ्री दो बार। चाहता तो 3 स्क्वायर लिख देता, इंटू are कितना है? 5, और टाइम बेटा 2 मिनट में कितने सेकंड होते हैं? 120। तो बस सॉल्व करके आंसर कितना आ गया? 5400 जूल। बोलो क्लियर है कि नहीं है?
Clear yes
क्लियर है? चलो अगला,
बीस
अगला क्वेश्चन। अरे two conducting wire of the same material equal length और equal diameter first connected in series and first then connected in parallel across the circuit same potential difference. Write the ratio of the heat produced in the series and parallel combination. Para पहले भाई साहब सीरीज में था, बाद में किसमें कर दिया? पैरेलल में। पहले किसमें था? सीरीज में, और बाद में किसमें कर दिया? पैरेलल में। चलो मान लो भाई साहब आपके पास में दो वायर हैं, पहले का रेजिस्टेंस भी आर है, दूसरे का रेजिस्टेंस कितना है? आर है। आर और आर को सीरीज में जोड़ दोगे, बोलो सीरीज में कितना रेजिस्टेंस आएगा? टू आर आएगा कि नहीं आएगा?
आएगा।
और पैरेलल में कितना आएगा? आर बाई टू, नहीं टू बाई आर नहीं, आर बाई टू। कितना हो जाएगा?
आर बाई टू पलट जाएगा।
आर बाई टू। पलट दोगे तो इसका कितना हो जाएगा? आर बाई टू। गलत लिखा हुआ है बेटा, R parallel equal to R by two. बोलो यस कि नो?
Yes sir.
अब आपको कह रहा है हीट का रेशियो निकालो। किसका रेशियो निकालो?
Heat
हीट का, सीरीज में और पैरेलल में, सीरीज में और पैरेलल में। चलो तो मैं रेशियो निकाल देता हूँ, H series upon H parallel. बोलो यस और नो? हीट का फॉर्मूला हुआ करता है, हीट इक्वल टू होता है V square upon R T, V square upon, भाई इसलिए आई नहीं लगाया क्योंकि अपन को करंट नहीं दी गई है, वोल्टेज दिया गया।
R T
कितना दिया गया है? वोल्टेज। तो पहले वाले में देखिए एच सीरीज वाले में जो वोल्टेज है वी स्क्वायर है, R series into time T, into time T, okay.
T.
यहाँ पे वी स्क्वायर इंटू है R parallel into time T. बन गया फार्मूला कि नहीं बना? ऊपर सीरीज का और नीचे किसका? पैरेलल का। बोलो यस कि नो? नहीं आया क्या समझ में?
आया।
थोड़ा बहुत आया है।
थोड़ा बहुत आया, फिर से बता देता हूँ। देखो बेटा, हीट सीरीज की और हीट पैरेलल का रेशियो निकालना है। हीट का फॉर्मूला क्या होता है? V square upon R T. होता है कि नहीं होता?
यस सर।
होता है कि नहीं होता शाश्वत?
होता है।
यस सर।
तो भैया पहले वाले में रख दो, तो वोल्टेज तो सेम है, तो वी स्क्वायर आएगा अपॉन क्या है?
हाँ।
R series, R series into time T, yes और नो।
series T
नीचे वोल्टेज तो वही है, और बोलो कितना आएगा?
सेम।
आर पैरेलल इंटू कितना?
आर पी
टाइम
टी।
टाइम वही है।
टी, टी से टी कैंसिल, वी स्क्वायर से वी स्क्वायर, सबसे ऊपर होगा आर पैरेलल और नीचे कितना होगा आर सीरीज।
खत्म। आर सीरीज सर पहले सीरीज फिर पैरेलल।
बोलो यस और नो? नहीं, पहले ऊपर, पहले ऊपर पैरेलल आ जाएगा ना पलट करके, पलटने पर पैरेलल ऊपर आ गया, सीरीज नीचे आया, नहीं आया समझ में?
नहीं पलट जाएगा ना सर। बिना पलटे बता रहा है सर।
चौथे नंबर पे ना ऊपर गया वो नीचे आ गया।
हाँ ठीक है।
क्लियर है? अब देखिए आर पैरेलल आर सीरीज का रेशियो निकालना है। आर पैरेलल अपन ने कितना निकाला है? आर बाई टू। कितना निकाला है? आर बाई टू। और आर सीरीज कितना निकाला है? टू आर। निकला था कि नहीं निकला था? चलो देखो आर टू नीचे जाएगा कि नहीं जाएगा?
ऊपर गया।
जाएगा।
जाएगा।
टू नीचे चला जाएगा और यहाँ पे टू आर रहेगा। क्या रहेगा? टू आर रहेगा। ऐसा क्यों हो रहा है? देखो ये आर बाई टू इकट्ठा है, आर बाई टू इकट्ठा है और ये अकेला है तो ये पलट करके इसके साथ में आ जाएगा।
हाँ वही वही वो तो ए बाई बी
क्लियर हुआ? आर से आर क्या हो गया? कैंसिल। आंसर कितना आ गया? वन अपॉन फोर। चलो चेक करता हूँ मैं आंसर वन बाई फोर आ रहा है कि नहीं आ रहा है।
सही है ना सर?
कीजिए
ये देखिए करेक्ट आंसर क्या है? वन बाई फोर बन जाएगा।
रेशियो वन बाय फोर।
एनी प्रॉब्लम बच्चों?
नो सर।
चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है if a heat produce in a each second in a 8 ohm resistance is 8 joule, find the potential difference across the resistor. भाई बहुत सिंपल क्वेश्चन है। कह रहा है 800 जूल हीट बन रही है। कितने जूल हीट बन रही है?
आठ
800 जूल हीट बन रही है। कितने में? 8 ओम में। कितने ओम में? 8 ओम में। ईच सेकंड मतलब 1 सेकंड में। कितने सेकंड में?
वन सेकंड।
मतलब 1 सेकंड में। तो आपको निकालना है डिफरेंस ऑफ द पोटेंशियल, मतलब आपको वी निकालना है। क्या निकालना है?
बी निकाल।
वी। चलो भाई साहब, तो फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला होता है H equal to V square upon R T. होता है कि नहीं होता?
Yes sir.
हाँ, हीट बोलो कितने जूल है?
आठ
वी लापता है, हाँ या ना? रेजिस्टेंस कितना है? 8 है। टाइम कितने सेकेंड?
वन
1 है। आठ गुणे आठ कितना हुआ? 6400।
चौसठ सौ सिक्सटी फोर
मतलब वी स्क्वायर बराबर कितना हो गया? 6400। तो वी का रूट ले लोगे 64 का 8 और 100 का 0।
सी।
आंसर कितने वोल्ट? 80 वोल्ट।
एट्टी।
क्लियर हुआ?
आठ सौ सुनाई दिया क्या?
क्लियर हो गया बच्चों?
अब अस्सी बोल रहे थे।
यस। तो इस तरीके से ही हमारा पेपर डन हुआ। बहुत बड़ा पेपर था।
यार।
तुमने हमारे अंदर फीलिंग जगाई।